नमस्कार मित्रों और मेरे प्रिय छात्रों, कक्षा सातवीं की भाषा विषय की दूसरी इकाई लेकर आज प्रस्तुत हैं। पहला पाठ है कृषि प्रयोगशाला, निरीक्षण करते हुए चर्चा करो, जैविक खादों का उपयोग करो, देश की संपन्नता, कृषि में स्वयंपूर्णता, कृषि के औजार और साधन, विभिन्न प्रकार की ताज़ी सब्जियां, खेती में जैविक खादों का अगर उपयोग करेंगे तो रासायनिक खादों के द्वारा होने वाले जो नुकसान है वो नहीं होंगे। विभिन्न प्रकार की रासायनिक दवाओं का छिड़काव करने से बचना चाहिए और अधिक से अधिक जैविक खादों का उपयोग करना चाहिए। इससे मिट्टी की उर्वरता बनी रहती है, मिट्टी सुरक्षित रहती है, मिट्टी नष्ट नहीं होती, मिट्टी में जो पोषक तत्व होते हैं वो नष्ट नहीं होते। अधिक से अधिक खेती से अधिक से अधिक लाभ लेने के लिए जैविक खादों का उपयोग करना चाहिए। देश की संपन्नता, कृषि में स्वयंपूर्णता। देश हमारा तभी संपन्न होगा जब आत्मनिर्भर होगा। अनाज के मामले में जब देश आत्मनिर्भर होगा तो ही हमारा देश संपन्न होगा। कृषि में दूसरे देशों से आयात नहीं करना पड़ेगा। किसानों को रोजगार, किसानों की रोजगार में वृद्धि होगी, उनकी आय में वृद्धि होगी, उनके जीवन स्तर में सुधार होगा। इसलिए खेती को अधिक से अधिक प्रोत्साहन देना चाहिए। खेती के नए नए औजार और साधन यहाँ दिए गए हैं। आज आजकल अधिकतर आधुनिक तरीके से खेती की जाती है, मशीनीकरण द्वारा खेती की जाती है। मशीनों का उपयोग खेती में ज़्यादा किया जाता है जिससे उत्पादन अधिक होता है। बहुत से किसान अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए रासायनिक खादों, रासायनिक दवाओं का छिड़काव खेतों में करते हैं, लेकिन इसका दुष्परिणाम होता है। रासायनिक खादों द्वारा उगाए हुए अनाज को खाने से विभिन्न प्रकार की बीमारियां होती हैं, कैंसर इत्यादि बढ़ते हैं। रासायनिक दवाओं की छिड़काव द्वारा जो उत्पन्न होती हैं सब्जियां, वो भी खाने का खाने में हानिकारक होती हैं। इसलिए अधिक से अधिक जैविक खादों का उपयोग करें, ताज़ी सब्जियों का उपयोग करें खाने में। भारत में कौन-कौन से कृषि सुधार हो रहे हैं, इंटरनेट पे जाकर उन सुधारों के बारे में जानकारी प्राप्त करो, उससे संबंधित विभिन्न चित्र इकट्ठा करो और अपने देश में हो रही, किस देश की किस भाग में किस प्रकार की खेती की जाती है, कहाँ पर सिंचाई की क्या व्यवस्था है, इसके बारे में, किस प्रदेश में किस प्रकार की फसल उगाई जाती है, कहाँ पर गेहूं की खेती जाती होती है अधिक होती है, कहाँ पर धान की फसल अधिक होती है, बागानी खेती कहाँ पर ज़्यादा होती है, कौन सा फल किस प्रदेश में अधिक उगाया जाता है, जैसे सेब है जम्मू कश्मीर में ज़्यादा उगाया जाता है, उत्तर भारत में गेहूं की खेती अधिक होती है तो दक्षिण भारत में चावल की, धान की खेती अधिक होती है। इसके बारे में अलग-अलग प्रदेशों में कौन सी सब्जी खेती ज़्यादा उगाई जाती है, आलू किस प्रदेश में ज़्यादा उगाई जाती है, किस प्रकार उगाई जाती है, ये सब की जानकारी इंटरनेट के माध्यम से इकट्ठा करो और उसको लिखो, आपस में चर्चा करो। इस वीडियो में आज बस इतना ही। धन्यवाद।